loksabha चुनाव के छठे चरण की वोटिंग में दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने शनिवार को अपने परिवार के साथ वोट डाला। Kejriwal ने वोट देने के बाद अपनी फैमिली के साथ एक तस्वीर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर करते हुए आवाम से वोट देने की अपील की। उनके इस पोस्ट पर पाकिस्तानी नेता फवाद चौधरी ने अपनी प्रतिक्रिया दी। फिर उसके बाद क्या, बीजेपी ने भी इस मामले को मुद्दा बनाने की पूरी कोशिश की। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं the Nagari news. दरअसल loksabha चुनाव के छठे चरण में दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने अपनी फैमिली के साथ वोट डाला और उसके बाद उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपनी फैमिली के साथ तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि मैंने अपने पिता, पत्नी और बच्चों के साथ आज वोट डाला। मेरी माताजी की तबीयत बहुत खराब है, वो नहीं जा पाई। मैंने तानाशाही, बेरोजगारी और महंगाई के खिलाफ वोट डाला। आप भी वोट डालने जरूर जाएं। फिर Kejriwal के इस पोस्ट पर पाकिस्तानी नेता फवाद चौधरी ने अपनी प्रतिक्रिया दी। इमरान खान की पार्टी पीटीआई के नेता फवाद चौधरी ने लिखा, शांति और सद्भावना ही नफरत और उग्रवाद की ताकतों को परास्त करेगी। और फिर इसके बाद क्या, पोस्टिंग रिपोस्टिंग का सिलसिला शुरू हो गया। फवाद खान के कमेंट पर फिर से Kejriwal ने जवाब देते हुए लिखा, चौधरी साहब, मैं और मेरा देश के लोग अपने मसलों को संभालने में पूरी तरह सक्षम है, आपके tweet की जरूरत नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान के हालात बहुत खराब है, आप अपने देश को संभाले। भारत में हो रहा चुनाव हमारा आंतरिक मामला है, आतंकवाद के सबसे बड़े प्रायोजकों का हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं करेंगे। Kejriwal के पोस्ट को रिपोस्ट करते हुए फवाद हुसैन ने लिखा कि सीएम साहब, चुनाव प्रचार आपका अपना मुद्दा है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप उग्रवाद के मुद्दे का जिक्र करें, चाहे वो पाकिस्तान में हो या भारत में। यह एक ऐसा मुद्दा है जो सभी के लिए खतरनाक है। इस मुद्दे से हर किसी को चिंतित होना चाहिए। उन्होंने आगे लिखा कि पाकिस्तान में स्थिति बहुत खराब है, लेकिन लोगों को बेहतर समाज बनाने का प्रयास करना चाहिए। चौधरी फवाद हुसैन ने आगे लिखा कि इंडिया में नेताओं के भाषण पाकिस्तान की आलोचना बगैर पूरे नहीं होते, जबकि पाकिस्तान में किसी को भी भारतीय राजनीति की परवाह नहीं है। ऐसा क्यों है? एक कारण ये हो सकता है कि पाकिस्तान मुस्लिम भारत के महत्व का पर्याय है और बीजेपी मुस्लिम विरोधी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए पाकिस्तान का इस्तेमाल करती है। आम आदमी पार्टी को पाकिस्तान के नेता का सपोर्ट मिलने के बाद बीजेपी ने इसे मुद्दा बनाने की पूरी कोशिश की। बीजेपी ने लिखा, यहाँ पाकिस्तान के Arvind Kejriwal के पक्ष में वोट की अपील है। दिल्ली और देशवासियों, गृह मंत्री अमित शाह की बात का सबूत देखिए। उन्होंने कहा था कि राहुल गांधी और Arvind Kejriwal के ज्यादातर समर्थक पाकिस्तान से हैं। लीजिए, आ गया उसका एक और सबूत। अभी भी वक्त है, सोच समझकर वोट करिए। दिल्ली की सात loksabha सीटों सहित देश के आठ राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अट्ठावन सीटों पर बीते दिन छठे चरण की वोटिंग हुई। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news.